नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ जुड़ गया मैं आपका astrofriend santosh santoshi. नए दिन की शुरुआत, नई शुभ शुरुआत और माह का अंत आज एक साथ बताएंगे आपको पूरे दिन का हाल क्या रहेगा। आज विशेष प्रयोग राशिगत तरीके से, सप्ताह का अंत है, माह का अंत है, तो आज कुछ खास होगा क्या, थोड़ा सा प्रतीक्षा करिएगा, सब एक एक करके ब्यौरेवार तरीके से हम बताएंगे। आइए शुरुआत कर देते हैं अब आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। श्रावण माह शुक्ल पक्ष तृतीया तिथि है, चंद्रमा सिंह राशि में, नक्षत्र मघा, दोपहर 2:19 तक, इसके बाद पूर्वा फाल्गुनी, योग रहेगा वरियान, तदनुसार दिनांक 31 जुलाई दिन रविवार। राहु काल शाम 4:30 से 6 और गुलिक काल दोपहर 3 से 4:30। नए और शुभ काम को राहु काल मना करता है और गुलिक काल कंसीडर करता है। आइए अब शुरुआत करते हैं आज के दिव्य पॉजिटिव भविष्यवाणी की और उपाय। मेष राशि, पढ़ाई के लिए आज का दिन आपके अनुसार चलेगा। परिस्थितियां पूरी तरह आपके पक्ष में है। व्यापार थोड़ा सा उठापटक, मुश्किलें, चिंताएं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। हर कदम पर आपको शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की दिक्कत नहीं है, लाभ के अवसर रहेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए नए रास्ते खोलेगा। दाम्पत्य जीवन बताएं हम, लेकिन प्रोफेशनल लाइफ वालों को आज थोड़ा सा नुकसान उठाना पड़ेगा, कुछ मानसिक तनाव हो सकता है। आज का दिन दाम्पत्य जीवन बहुत सुहृदय करेगा, एक दूसरे के प्रति विश्वास बढ़ेगा और शुभता बनी रहेगी। लव लाइफ आपके लिए हर प्रकार की अनुकूलता देगा। आज एक दूसरे के प्रति भावनात्मक रूप से मजबूती प्राप्त करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है?
ओम हं हनुमतये नमः, इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है, बड़बोला पर नहीं दिखाना है। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। वृषभ राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में सुधार होगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार आपके लिए एक नया आयाम देगा, बिजनेस में हर प्रकार की शुभता रहेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए रास्ते खोलेगा। प्राइवेट सेक्टर आप पर बहुत सकारात्मक प्रभाव दिखाएगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को लेकर के आप बहुत आगे बढ़ जाएंगे और हर प्रकार से मजबूती प्राप्त करेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और पति के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कुछ उठापटक रहेगा आज, रिश्ते की बात करना बंद कर दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द, आंख और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? उल्टी हथेली पर सरसों का तेल सात बूंद रखकर कहीं चढ़ा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मिथुन राशि, दिनांक 31 जुलाई, दिन रविवार। पढ़ने में आज खूब मन लग रहा है, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है, अवसर अच्छे मिलेंगे। व्यापार बहुत उत्तम देगा अपने आप में फल। बिजनेस को लेकर के आप आनंद उठाएंगे। आज रुके धन की प्राप्ति होगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत शुभ स्थिति में है। आज का दिन नौकरी में प्रमोशन का है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, गवर्नमेंट सेक्टर में उलझन रहेगी। दाम्पत्य जीवन बताएंगे। प्रोफेशनल लाइफ, यहां पर आज कुछ अच्छा करने का फल दिखेगा, नए काम मिल सकते हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत स्मूथ रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। परिस्थितियां आपके पक्ष में हैं, सब कुछ समझदारी से प्राप्त करेंगे। लव लाइफ दिव्य अनुभूति कराएगा, प्रसन्नता रहेगी। स्वास्थ्य में सब कुछ बहुत शुभ रहेगा। स्वास्थ्य हर तरह से आप कुछ अच्छा प्राप्त करेंगे। उपाय क्या करना चाहिए? गौ माता को एक रोटी दीजिएगा। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी नहीं करना है। लाल रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, इक्कीस, एक, माफ कीजिएगा, 31 जुलाई 21 का।
शिक्षा की स्थिति को आप प्राप्त करेंगे, एक एक कदम पर अच्छे से कैश करेंगे। व्यापार, अब परिस्थितियाँ आपके अनुसार हैं, आज कुछ बड़ा होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता है, हर प्रकार से सकारात्मकता है, शुभ स्थिति रहेगी। सरकारी क्षेत्र में अवसर अच्छे मिलेंगे, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन बताएंगे हम, प्रोफेशनल लाइफ की बात कर लें पहले, रह ही जाता है कई बार बेचारा। मेहनत का फल आज दिखेगा, बृहस्पति की दिव्य कृपा आप पर रहेगी। मैरिड लाइफ को लेकर के आज बच्चों में कुछ उलझन होगी, पत्नी पति के बीच तालमेल, बच्चों को लेकर के समस्या दिखती है। लव लाइफ किसी तरह की समस्या नहीं है, सब कुछ बहुत सकारात्मक है, मुश्किलों का हल रहेगा और शुभ स्थिति रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में मान, आंख, किडनी और लीवर, तीन समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? कर्क वालों के लिए किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी नहीं करनी है। शुभ रंग ब्राउन, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। सिंह राशि, मानसिक शांति मिलेगी, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, किसी तरह की रुकावट नहीं है। व्यापार अच्छा चलेगा, रुके कार्य गतिमान होंगे, मुश्किलों का हल निकलेगा, तनाव से मुक्ति मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज मेहरबान है। आज नए काम की तलाश पूरी होगी, दिव्यता के साथ आगे बढ़ेंगे, रुके कार्यों में गति आएगी। सरकारी क्षेत्र में वाहन का सुख मिलेगा, मकान संबंधी चिंता दूर होगी। आज बॉस के साथ विवादास्पद स्थिति को समाप्त कर सकते हैं। प्रोफेशनल लाइफ में आज वाहन का सुख मिलेगा, नए काम की तलाश पूरी होगी। आज पश्चिम दिशा से कुछ ऑर्डर की संभावना बनती दिखाई देती है। मानसिक शांति है, हर प्रकार से शुभता है। सिंह राशि वालों के लिए रुके कार्यों में कुछ खास लाभ होगा। स्वास्थ्य, आंख, पेट, लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? आज किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? उधार नहीं लेना है। स्लेटी रंग की शुभता में छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि 31 जुलाई, क्या है स्थिति? पढ़ने के अवसर प्राप्त होंगे, शिक्षा में अवसर अच्छे बड़े मिलेंगे।
व्यापार में स्थिति आपके पक्ष में है, बिजनेस किसी तरह की दिक्कत में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा सकारात्मक फल दे रहा है, परिस्थितियां आपके पक्ष में है। सरकारी क्षेत्र में कुछ बड़ी उपलब्धि होगी, गवर्नमेंट सेक्टर उपलब्धियों का रहेगा। प्रोफेशनल लाइफ आज मेहनत का रास्ता दिखाएगा, आगे बढ़ेंगे, बड़ा पाएंगे। दाम्पत्य जीवन बहुत शुभ स्थिति में है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। लव लाइफ बहुत सकारात्मक है, परिस्थितियां पक्ष में हैं, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य, आंख, दांत और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करें कन्या वाले आज? तीन पौधों में जल दे दीजिएगा। क्या नहीं करना आज? बड़ों को जवाब नहीं देना है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत पचास। तुला राशि, दिनांक 31 जुलाई, दिन रविवार। पढ़ाई बहुत अच्छी स्थिति में है, लाभ होगा आज, रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। व्यापार अच्छा है, अनुकूलता रहेगी, बिजनेस में कोई रुकावट नहीं है, मुश्किलों का हल है। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज बहुत सुकून की स्थिति में रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ी स्थिति आपकी सकारात्मक दिखाई दे रही है, मतलब जैसे प्रमोशन हो गया, इंक्रीमेंट हो गया, बॉस ने प्रशंसा किया, ऐसे। अब भैया सरकारी क्षेत्र में अगर आप जॉब करते हैं तो आज आपको कुछ अपयश का सामना करना पड़ेगा। आपकी कोई पुरानी चोरी या नकारात्मक बात आज सामने आ सकती है, सावधान रहिएगा। जागरूक रहेंगे तो पॉजिटिव रहेंगे ना, बचा लेंगे। प्रोफेशनल लाइफ मेहनत मांगता है, मेहनत का परिणाम सकारात्मक होगा, शुभता बनी रहेगी। लव लाइफ बहुत अच्छा है, विवाह की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? आज सफेद वस्त्र धारण कर लीजिएगा। और क्या नहीं करना है? उधार लेना नहीं है। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत बावन। वृश्चिक राशि, दिनांक 31 जुलाई। मन थोड़ा परेशान है, कुछ विचलन की स्थिति रहेगी।
अपने आप को संभालिएगा, तनाव बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन जबरदस्त है, परिस्थितियां पक्ष में है, हर दोष से बाहर निकलेंगे। लव लाइफ क्या पूछना है, दिव्यता के साथ आगे बढ़ेंगे। स्वास्थ्य, माइग्रेन और किडनी के साथ हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है आज वृश्चिक वालों को? पीला वस्त्र धारण करना शुभ होगा आज। क्या नहीं करना है? अपना काम दूसरों से साझा ना करिएगा। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत छप्पन। धनुराशि, बड़ा ठहरा सा व्यक्तित्व रहेगा आज, उलझनों से बाहर निकल आएंगे। आज कुछ पॉजिटिव सोचेंगे। शिक्षा पूरी है। व्यापार, यहां पर मित्रों के साथ कदम बढ़ाना सीखिएगा। स्थितियां पक्ष में हैं, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज कुछ मुश्किल पैदा करेगा, जिसको लेकर आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र लेवल पर है, हर रुकावट से बाहर निकलेंगे। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, बच्चों का सुख मिलेगा, सकारात्मक संदेश जाएगा। लव लाइफ शुभ स्थिति में है, हर तरह से आगे बढ़ेंगे। प्रोफेशनल लाइफ वाले आज रुके धन की प्राप्ति के निमित्त प्रयास तेज करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में घुटना, आंख और माइग्रेन की समस्या है। क्या उपाय करना है? हरी सब्जी का दान करिएगा। और क्या नहीं करना है? अपने राज बताने नहीं है। हरा रंग शुभ है, छप्पन, माफ कीजिएगा, उनसठ प्रतिशत का भाग्य। मकर राशि, थोड़ा मन खिन्न है आज, ना जाने किस पिछली बात पर आज बहुत घबराए और लो टाइप में रहेंगे, पढ़ नहीं पाएंगे। आराम करिएगा। व्यापार अच्छा है, आज रिस्क लिया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ मसले आज हल होंगे, लिहाजा कार्य क्षेत्र में दबदबा रहेगा। सरकारी क्षेत्र वाहन सुख दे रहा है, थोड़ा बहुत अच्छा करेंगे। दाम्पत्य जीवन बहुत उन्नतिशीलता देगा, बच्चों का सुख है, सानिध्य रहेगा। प्रोफेशनल लाइफ नए कार्य की तलाश पूरी करेगा। लव लाइफ को लेकर क्या जितना सजग रहेंगे उतना ही अच्छा है और रिश्ते को मजबूत बनाइएगा। स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा, मुश्किलों का हल निकलेगा, शुभता बनी रहेगी।
प्रयोग क्या करना चाहिए आज मकर वालों को? लाल रंग रुमाल धागा अपने पास रख लीजिएगा। क्या नहीं करना है, ब्लैक कलर से दूर रहिएगा। लाल रंग की शुभता में छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी है, शिक्षा में सुधार है, अवसर अच्छे मिलेंगे। व्यापार दिव्यता है, किसी तरह की रुकावट नहीं, परेशानियों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत शुभ स्थिति में है, बहुत मजबूती आएगी, हर ऊंचाई छुएंगे। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अच्छा अवसर दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए सकारात्मक अवसर देगा। दाम्पत्य जीवन दिव्य अनुभूति देगा, हर प्रकार के स्थिति से शुभ रहेंगे। लव लाइफ अनुकूल है, मुश्किलों का हल निकलेगा। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन और बैक की प्रॉब्लम आज रहेगी। क्या प्रयोग करना है? सफ़ेद वस्त्र धारण कर लीजिएगा। और क्या नहीं करना है? बच्चों से नहीं उलझना है। सफ़ेद रंग की शुभता में सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। मीन राशि, मजबूती आएगी आज। पढ़ाई में तो बहुत टॉप करने वाले हैं, खूब मन लगेगा। व्यापार अच्छा है, अवसर अच्छे दे रहा है, बिजनेस की हर कमी दूर होगी। प्राइवेट सेक्टर में कुछ मजबूती लाने के लिए अपना दबदबा बनाए रखिएगा। बहुत ज़्यादा सहने की आवश्यकता नहीं है। सरकारी क्षेत्र बहुत सकारात्मक है, काम में मन लगेगा, अवसर बड़े मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन कुछ उलझन दे सकता है, चिंताएं बढ़ेंगी, स्थिति ठीक नहीं है। लव लाइफ आपके लिए बहुत अनुकूल है, हर प्रकार की शुभता बनी रहेगी। लव लाइफ को लेकर के आपको जितना आगे बढ़ सकते हैं बढ़िएगा। स्वास्थ्य आंख और किडनी की समस्या दे सकता है। क्या प्रयोग करना चाहिए? पीला रंग आज अवॉइड करिएगा और काला रंग धारण करिए, ये उपाय है। काले रंग की शुभता है और इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। बात कर लेते हैं अब आज के भाग्याक्षर की।
मेष अ, वृषभ ध, मिथुन ट अक्षर, कर्क ता, सिंह अ अक्षर, कन्या न, तुला ज अक्षर, वृश्चिक रा, धनु ख अक्षर, मकर का, कुंभ भ अक्षर, मीन ल। शुभ भाग्य अक्षर है, सादे चाक और कागज पर लिखकर अपने पास रख लीजिएगा। आज की सक्सेस की थोड़ी सी चीनी खाकर फिर घर से प्रस्थान करिए। 31 जुलाई को जिसका जन्मदिन है उसके लिए उपाय है, सात मंगलवार सुंदरकांड का पाठ करें और किसी विधवा को भोजन कराइए। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है उसके लिए उपाय है, काले चने का दान पति पत्नी मिलकर करें और किसी विधवा को दवा का दान कर दीजिए। बस काम पूरा। हमें भी अब अनुमति दीजिएगा। और 5 अगस्त को रिलीज होने वाली फिल्म मासूम सवाल देखने जरूर जाइएगा। बात कर लेते हैं अब आपसे मिलने के बारे में। 12-13 जुलाई Lucknow में रहेंगे। समय ले लीजिएगा अगर मिलना होगा। नंबर आपके सामने है। फ़ोन ना उठने पर शिकायत ना करिए, व्हाट्सएप बोल डाल दीजिए। व्हाट्सएप रिप्लाई ना जाए तो शिकायत करिएगा, और व्हाट्सएप पे रिप्लाई हो तो उस दौरान कॉल करिए, फ़ोन हाथ में होता होगा। ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अपना बहुत ख्याल रखिए। नमस्कार, श्री राधे।